नमस्ते एंड welcome friends, मेरा नाम रेणु है। आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ Old cloth recycling के कुछ न्यू आइडियाज। इसके पहले भी मैंने Old cloth recycling के कुछ आइडियाज शेयर किए थे। ये सारे आइडियाज मेरे खुद के क्रिएटिव हैं। अगर आपको इनमें से कुछ आइडियाज पसंद आते हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।
ये मैट, इसका प्रिंट बहुत सुंदर था तो मैंने इसको खरीद लिया, लेकिन इसमें वाटर बिल्कुल भी एब्जॉर्ब नहीं होता। इसका बेस तो स्ट्रॉन्ग है। अब इसको मुझे मॉडिफाई करना था तो प्रिंट रिटेन करना डिफिकल्ट था क्योंकि ट्रांसपेरेंट क्लोथ ऐसा तो पॉसिबल नहीं है। तो मैंने एक अपना ओल्ड पेटीकोट लिया जिसका कलर लगभग निकल चुका था और उस पर डिटेलिंग देने के लिए कुर्ती कॉटन की थी, उसका नीचे के पोर्शन का मैंने कुछ स्टिच कर लिया था, तो ये एम्ब्रॉयडरी वाला पार्ट बचा हुआ था, तो मैंने सोचा इसे मैं डिटेलिंग दे दूंगी। बेस में मैट, फिर कॉटन का कपड़ा और उसके ऊपर ये एम्ब्रॉयडरी वाला कपड़ा, इन तीनों को रख के मैंने इसके चारों तरफ से स्टिच कर दिया। स्टिच करने के बाद ये कुछ इस तरह से दिख रहा था। इसका जो एक्स्ट्रा पोर्शन का कपड़ा था वो मैंने कट कर दिया। इस वाले मैट में मैंने पाइपिंग नहीं लगाने का सोचा क्योंकि ऑलरेडी ये काफी मोटा हो गया था। पाइपिंग लगाती तो शायद मशीन में ये चलता ही नहीं। मैं आपको इसको बिछा के भी दिखाती हूँ। मोस्टली जो मैट हैं उनको आप जब पैर पोंछते हैं तो वो फोल्ड हो जाते हैं। इसका बेस हार्ड था तो ये फोल्ड बिल्कुल नहीं हो रहा है। ऊपर कॉटन होने की वजह से वाटर अच्छे से एब्जॉर्ब होगा। इस तरह से वो एंटी स्लिप, वाटर एब्जॉर्बिंग दोनों ही एक साथ क्वालिटी आपको दे देगा। कॉटन की जो सलवार होती हैं वो बहुत जल्दी फेड हो जाती हैं या फिर फट जाती हैं। तो जो वो चौड़ा वाला पोर्शन होता है मोस्टली थाइस के पास का, उसको आप स्क्वायर शेप में, रेक्टेंगुलर शेप में या इवन सर्कुलर शेप में कट कर लीजिए। दोनों पैर की सलवार एक साथ रखिए तो काफी मोटा हो जाएगा। कट करते समय ध्यान रखिए कि आप नीचे बेस में कोई मोटा कपड़ा जरूर रखें, नहीं तो आपका टेबल स्प्रेड वगैरह कट होने का डर रहता है। इसको मैंने स्क्वायर शेप में कट किया है और चारों तरफ से उसको स्टिच कर दिया है। मैंने पहले स्टिच किया है और फिर कट किया है ताकि वो प्रॉपर शेप में रहे।
आप इसको ऐसे डायरेक्ट या इवन इसमें पाइपिंग भी लगा सकते हैं। जैसे इसमें प्रिंट था तो उसका ब्लू कलर उठा के उसी कलर से मैंने इसको पाइपिंग कर दी है। ना इसका करना क्या है इस कपड़े का, तो इसको आप रोटी बनाते समय चकले के नीचे रख सकते हैं ताकि चकला स्प्रेड ना हो, या फिर इवन चाय वगैरह पीते समय आप इसको अपने रनर के ऊपर रख सकते हैं ताकि आपका रनर गंदा ना हो। टी कोस्टर का रिप्लेसमेंट। इवन आप काउंटर टॉप या कोई भी सरफेस क्लीन करने के लिए भी इसको यूज कर सकते हैं। नॉर्मल कपड़ा बहुत गंदा दिखता है। दूसरा ये भी है कि इवन दो आप बहुत अच्छा कपड़ा भी लेते हैं तो भी अगर आप उसको स्टिच नहीं करेंगे वो तो इस तरह से कुछ मेस दिखेगा। अगर आप उसको एक सिंपल स्टिचिंग दे देंगे तो it will give neat look. जिस कपड़े से मैंने Door Mat बनाया वो कपड़ा थोड़ा बचा हुआ था तो वो रखा रह जाता, तो मैंने सोचा उसका भी एक मैं कपड़ा बना दूं। अब इसको मैंने पहले कट किया है, स्टिच बाद में करूंगी। अगर आप स्टिच बाद में करते हैं तो उसका एक फ़ायदा ये है कि आपको जो पाइपिंग लगानी है वो स्टिच करते समय ही लगा सकते हैं। इस तरह से आपका टाइम और रिसोर्स दोनों ही बचेगा, आपको दो दो बार सिलाई नहीं करनी पड़ेगी। हाँ, अगर आप न्यू हैं स्टिचिंग में तो ये वाली मेथड ट्राई ना करें क्योंकि वो कपड़ा आड़ा तिरछा हो जाता है दोनों एक साथ स्टिच करते समय। तो इस तरह से मैंने जो प्लेन कपड़ा है उसमें प्रिंटिंग कपड़े का पाइपिंग और जो प्रिंटिंग का कपड़ा है उसमें प्लेन कपड़े की पाइपिंग दी है। कंट्रास्टिंग थिंग बहुत अच्छा लगता है। इन कपड़ों को मैं एक साथ रख के मोस्टली क्रॉस में इसको यूज करती हूँ अपने फ्लावर का जो कुंडी होता है वो रखने के लिए। तो रनर के ऊपर इनको मैं क्रॉस में रख देती हूँ और उसके ऊपर फ्लावर का कुंडी। ये बहुत ही अच्छा दिखता है एज अ बेस मैट। मेरे पास एक ये और Door Mat थी, है तो कॉटन की, वाटर अच्छे से एब्जॉर्ब होता है। ऐसा Door Mat अगर आपके पास हो तो आपने ये नोटिस किया होगा कि जब इसमें हम पैर पोंछते हैं, ये बहुत लाइट वेट है तो एकदम फोल्ड हो जाता है, लूज पूज। तो इसके लिए मेरे पास ये स्टोल था। अगेन इसका कपड़ा पूरा फेड हो गया है, काफी पुराना है, धागे वगैरह निकल गए हैं। तो मैंने सोचा कि वो जो Door Mat है उसको स्टफिंग करके इसके अंदर एक स्टिच दे देती हूँ। उसका भी पिंक कलर है और ये भी लगभग उसी मैच का था, तो मैंने इसको स्टफिंग करके एक स्टिच दे दिया है। अब इसको मैं जो क्लोथ पिन होता है उसी से सिक्योर करती हूँ। मैं कभी भी कुछ अलग से खरीदने के लिए ना बहुत सोचती हूँ कि जब मेरा काम चल रहा है तो क्यों खरीदना है।
इस तरह से मैंने स्टिचिंग कर ली। अब इसको चारों तरफ से कट कर लूंगी। ये सूना सूना लग रहा था, तो अगेन ये मेरी कुर्ती थी। आपने लास्ट टू लास्ट वीडियो में देखा होगा कि इसके नीचे की लेस मैंने कहीं यूज की थी। अगेन इसका जो ऊपर का डिजाइन था बहुत अच्छी एम्ब्रॉयडरी है, तो इसको मैं कट करके इसको डिटेलिंग दे देती हूँ। अगेन दोनों का पिंक कलर है इस फ्लावर का और वो मैट का, तो उसके साथ ये मैच हो जाएगा। इसके लिए मैं कुछ बहुत तो नहीं कर रही हूँ, बस सिंपली काट के स्टिच कर दूंगी। इसको मैंने डिजाइन के पैटर्न में ही सिलने का सोचा है। इस बार मैंने सोचा कि वही रेक्टेंगुलर बोरिंग डिजाइन छोड़ देती हूँ। तो इसको मैंने जो डिजाइन का पैटर्न था उसके बॉर्डर में ही स्टिच किया है। जो एक्स्ट्रा कपड़ा है वो चारों तरफ से मैंने कट कर दिया। अगेन इस बार मैंने पाइपिंग नहीं लगाई है। द रीजन इज सेम कि वो मेरी मशीन में मोटा होने की वजह से शायद ना जाता। मैंने ये door Mat इस पर्पज से मॉडिफाई किया था कि ये जो लाइट वेट था, फोल्ड हो जाता था, वो ना हो। ये उल्टी तरफ और ये सीधी तरफ। मैं इसको एक बार यूज करके देखती हूँ कि कहीं वो फोल्ड तो नहीं हो रहा है। तो मैंने ट्राई किया, इट इज़ नॉट फोल्डिंग, क्योंकि हैवी वेट है तो वो आसानी से बेयर कर रहा है और वो फोल्ड नहीं हो रहा था। Sweater साल में दो या तीन महीने यूज होती है और ऐसे रखे रखे फिर छोटी हो जाती है। तो इस Sweater से मैंने Hand Gloves और Winter Cap बना दिया। उसके लिए मैंने सिंपली जो स्लीव का एरिया था उससे हैंड का मेजरमेंट ले लिया, दोनों स्लीव पे लेफ्ट और राइट का। मैंने बहुत सारा स्टिचिंग का नहीं सोचा, तो जो स्लीव है वहां पे ऑलरेडी दोनों तरफ से स्टिच होता है, तो सिर्फ थंब और फोर फिंगर इंसर्शन का प्लेस बनाया। नाउ उसको थोड़ा सा जितना आपको मेजरमेंट चाहिए उससे ज्यादा मेजरमेंट थोड़ा लीजिए, क्योंकि स्टिचिंग का एरिया जाएगा। और बस चारों तरफ स्टिच करके उसको सीधा कर दीजिए। इस तरह से आपका कटिंग मिलेगा। मैंने चारों फिंगर के लिए अलग-अलग इसलिए नहीं बनाया क्योंकि स्टिचिंग के समय वो थोड़ा प्रॉब्लम क्रिएट करते। चीजें पकड़ने में कोई प्रॉब्लम नहीं हो रही है इस तरह के ग्लव से। इसी तरह Winter Cap बनाने के लिए कोई भी ऑलरेडी एग्जिस्टिंग Winter Cap को रख के जो Sweater का नीचे वाला पार्ट है वहां पे आप मार्किंग कर लीजिए। उसको कटिंग करके बस चारों तरफ आपको स्टिच करना है। इस तरह से आपका सेम मेजरमेंट का Winter Cap रेडी हो जाएगा। ये स्कूल का Sweater था तो उसके Sweater की मैचिंग का ही ग्लव्स एंड कैप मिल गया। And he was very happy wearing that, saying that you are so much creative mama.